हेलो रसलिन फैंस और आप सभी के स्वाथ है मेरे चैनल स्पोर्ट्स टॉट पे एन अब वेरी वेरी हैपी न्यू येर तो अल अफ यू 2020 स्टार्ट हो चुका है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जैनवरी 2020 के पहले वीट में क्या क्या रसलिन अपडेट्स रहे हैं चाहे वो जुड़ा हो WWE से NJPW से या फिर AEW से तो इस वीडियो में आपको सभी रसलिन अपडेट्स तरह पता चल जाए रहा तो इस वीडियो को पर्फॉमंस के बेसिस पे N.H.T. Awards दिया रहा और N.H.T. Awards तो पूरिता से दोमिनेट किया अंदिप्टेटर एरा ने 2019 Overall Performer of the Year के अवार्द मिला Adam Cole को 2019 Male Performer of the Year के अवार्द मिला Adam Cole को Best Tag Team of 2019 के अवार्द मिला अंदिप्टेटर एरा को 2019 Female Performer of the Year के अवार्द मिला शाइना बेजलर को 2019 Rivalry of the Year के अवार्द मिला Adam Cole vs. Johnny Gardano 2019 Match of the Year भी था Adam Cole vs. Johnny Gardano और 2019 का Best N.H.T. Takeover था N.H.T. Takeover War Games तो यह बात हुआ रहा नहीं नहीं के अब बात कर लेते हैं WWE के पहले SmackDown के शोर के बारे में तो पहले SmackDown के शोर में हम लोगे को कुछ बहुत बढ़े Returns देठें को मिले जैसे की Sheamus का Return हुआ और Sheamus ने आके इड़ फिर से अपना Heel character को रेप्रेजेंट किया जहाँ उन्हें शौटी जी को पीटा और उसके बाद जो है उसोस का फाइनली रिटर्न हुआ जब फिर से कीन कॉर्बन और डॉल्फ जीडलर डॉमिनेट कर रहे थे रोमन दिंस्कों तो वहां पर उसोस आके सेफ किया रोमन दिंस्कों और उसोस ता फाइनल रिटर्न हो चुक है SmackDown में और जॉन मॉरिसन भी SmackDown के Backstage पर गाई दिये थे और मोस्ट प्राबली जॉन मॉरिसन के बहुत जल में इंड्रिन डेब्यू या फिर इंड्रिन डेटर्न आपके आसफ़ते हो जाए रहा वहाई अकर आप AEW की बात करें तो AEW में Chris Jericho को लनातार कोशिश कर रहा है कि जॉन मॉर्सली को अपने Faction Inner Circle में ला सके और इसलिए इस हफते भी Chris Jericho ने जॉन मॉर्सली को एक बहुत लजजीरियस ओफर दिया था जहां पर उन्होंने जॉन मॉर्सली को एक कार ओफर किया अगर इनर सर्कल जॉन करते हैं तो और जॉन मॉर्सली ने Chris Jericho से कहा कि वो उनको next tweet बताएंगे कि जॉन मॉर्सली का फैसला क्या है क्या वो Chris Jericho के Inner Circle को जॉन करेंगे या नहीं यह हम उनको आने वाले week में पता चल जाएगा वहीं जॉन मॉर्सली की बात करने तो जॉन मॉर्सली सिर्फ एडबलू नहीं वलकि एन्जपी डबलू में भी जाय हुए है जॉन मॉर्सली जो की पहले एनजपी ड़ू में इडबलू जीपी युएस चैंपियन थे लेकिन कुछ रालन के वैसे उनको अपने चैंपेंशिप ड्रॉप करना पड़ा तो IWGP रिसल किंडम था आज और रिसल किंडम में डीन अम्रोस का यानि जॉन मॉट्सली का मैच था लिंस आर्चर के साथ और बहुत ही बूटल मैच था बहुत ही अच्छा मैच हुआ वहाँ पे और वहाँ पे जॉन मॉट्सली ने लिंस आर्चर को हरा के दूसरी बार जॉन मॉट्सली बन गए है IWGP यूएस चैंपियन तो रिसल किंडम नाइट वन में जॉन मॉट्सली ने हरा दिया है लेंस आर्चर को वही नाइट टू में जॉन मॉट्सली के मैच होने वाला है जूस रॉबिंसन के साथ तो वह भी बहुत ही अच्छा मैच होगा और इसके अलावा भी NJPW रिसल किंडम में जितने भी मैचेस हुए वह बहुत ही कमाल के थे चाहे वो कजुची का ओटाडा और कोटा इबूशी का ही क्यों नहों तो बहुत अच्छे मैचेस देखने को मिले रिसल किंडम नाइट वन में और नाइट टू में कुछ बहुत अच्छे मैचेस होने वाले हैं तो ओवरॉल बहुत ही अच्छा रहा है यह पहला वीक प्रोडेसिंग के हिसाब से देखा जाए तो कुछ बहुत बढ़े रिटर्न्स देखने को मिले बहुत अच्छे मैचेस भी देखने को मिले ओवरॉल अगरब WWE, NJPW और AEW को क्रमबाइन करके बात करें तो और उसके अलावा जो है नेट्स्ट वीक RAW होने वाला है जो की होड़ा 2020 का पहला WWE RAW और इस RAW के लिए WWE टेलिवाइस किया है कि Brock Lesnar रिटर्न करेंगे और उसके अलावा जो है एक री मैच देखने को मिले रहा अंद्रादे वर्सेस रे मिस्टियो के बीच क्योंकि अंद्रादे CNN Master रे मिस्टियो को हरा दिया था एक लाइव इविंट में जिसके बादो US चैंपिन बन गए थे तो आप जो है अंद्रादे रे मिस्टियो के साथ एक रिमैच में लड़ेंगे इस रो में और मोस्ट प्रबबली अंद्रादे शाहिए अपने टाइकल डिफेंट कर लें रे मिस्टियो के खिलाफ तो यहीं है सारे विडिलिए इस विडियो में इतना ही अगर आप चाते है कि ऐसे आपको इसलिन अब्डेट्स लाएतार मिलते रहें तो चैनल को सब्स्राइब करें नोटिफिकेशन बिलक्वान कर लीजिए और अधर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दिजिए और चैनल को सब्स्राइब करना बिलक्रों भूले